بسم الله الرحمن الرحيم.
अस्सलाम वालेकुम। हम लोग exercise 1.1 का फाइव क्वेश्चन करने लगे, ठीक है, जो कि है क्वेश्चन नंबर वन का फाइव पार्ट। अब हम क्या करते हैं, इसको हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। इसमें हमें दो वैल्यूज़ दी गई हैं जो कि फ्रैक्शन फॉर्म में है, ठीक है, और जब वैल्यूज़ फ्रैक्शन फॉर्म के अंदर हो तो हम उनका क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं। और चूँकि दोनों वैल्यूज़ एक दूसरे से डिफरेंट हैं तो ये दोनों ही एलसीएम बनेंगी हमारा। तो ये हो जाएगा x into x plus four, ठीक है। और ऊपर हमने वैल्यूज़ देखनी है। ऊपर हमारे पास है x प्लस थ्री, इसके नीचे x प्लस फोर है, क्या नहीं है, x नहीं है, और जो नहीं होता वही मल्टीप्लाई होता है दूसरी वैल्यू के साथ। तो ये क्या हो गया, x into x plus three minus x plus four ऊपर जाएगा क्योंकि इसके नीचे x है, तो x माइनस फाइव मल्टीप्लाई होगा x प्लस फोर के साथ, x plus four multiply by x minus five, ठीक है, is equals to one. ये हमारा हो गया। अब हम आगे चलते हैं, देखें अब हम इसे मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, x square plus three x हो गया माइनस। अब देखेंगे हम इसे जब सॉल्व करेंगे तो ये ध्यान में रखेंगे कि माइनस का साइन है, और जब बाहर माइनस का साइन होना तो हम पहले वैल्यूज़ को ब्रैकेट के अंदर सॉल्व करते हैं। जब वो मुकम्मल तौर पे सिंप्लीफाई हो जाती है फिर हम उसे खोलते हैं। तो एक्स स्क्वायर इसके साथ मल्टीप्लाई किया बिकम्स एक्स स्क्वायर, फिर इसी एक्स को हम माइनस फाइव के साथ किया तो माइनस फाइव एक्स, पहली वाली हो गई मुकम्मल। अब दूसरी वाली के साथ जाते हैं, दूसरी है पॉजिटिव फोर, फोर को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो फोर एक्स और फोर फाइव ज़ा twenty with the minus sign, because plus into minus is minus, ये हो गया। अब हम नीचे क्या करते हैं, नीचे हम लिखते हैं x into x plus four is equals to one, ठीक है। अब हम इसे सॉल्व करेंगे आगे, x square plus three x minus, अभी पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, जब ये सॉल्व हो जाएगा फिर ब्रैकेट खोलेंगे। तो x square as it is रहा, फाइव एक्स में से फोर एक्स माइनस किया तो minus x minus twenty is equals to one. नीचे क्या है हमारे पास, जो एलसीएम है उसे हम आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, इजी हो जाएगा। तो ये हो गया x square plus four x. अब हम इसे सॉल्व करते हैं आगे, ठीक है। देखिए ये हो गया हमारे पास x square plus three x. अब ये हमारा सिंप्लीफाई हो गया, अब हम साइन चेंज कर देंगे because bracket जब खोलेंगे तो साइन चेंज हो गए, बाहर माइनस का साइन है इसलिए। तो माइनस एक्स स्क्वायर ये हो गया पॉजिटिव एक्स, ठीक है, और ये minus into minus is minus into minus is plus, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारे पास पॉजिटिव ट्वेंटी हो गया। सॉल्व, आगे चलते हैं। देखिए आगे है हमारे पास x square plus four x is equals to one. अब हम इसको उधर रिमूव कर देंगे ताकि हमारे नीचे की वैल्यू रिमूव हो जाए। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये दोनों सेम वैल्यूज़ हैं विद their opposite signs, तो ये कट गई। हमारे पास क्या रह गया, थ्री एक्स प्लस एक्स क्या हो गया, फोर एक्स प्लस ट्वेंटी हो गया। अब ये उधर चला गया, वन के साथ मल्टीप्लाई हुआ तो ये हो गया x square plus four x. क्यों मल्टीप्लाई हुआ, because ये यहाँ पे डिवाइड हो रहा था और जब ये इक्वल के दूसरी तरफ जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये हम क्या करेंगे, अब देखिए हम x की वैल्यू यहाँ पे है हमारे पास, तो हम x की वैल्यू को यहीं रखेंगे because हमें x square की वैल्यू, एक्स स्क्वायर की वैल्यू पॉजिटिव रखनी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे x square plus four x, ये फोर एक्स जब वहाँ जाएगा ये हो गया minus four x, positive twenty becomes minus twenty is equals to zero. Same values with the opposite signs cancel, क्या रह गया हमारे पास, हमारे पास रह गया x square minus twenty is equals to zero. अब क्या हो गई है हमारी, आ गई प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई, ठीक है, because इसमें एक्स की वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो क्या थी हमारी प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, कुछ याद है जी? प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी a x square plus c is equals to zero, match करती है, ठीक है, एक्स नहीं है, तो ये हमारे पास आंसर आ गया इसका, ठीक है। ये फिफ्थ क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया जी। अब हम करने लगे हैं question number six. Question number six क्या है हमारे पास, ये हमें वैल्यूज दी गई हैं, ठीक है, और ये है फ्रैक्शन फॉर्म के अंदर। अब इन फ्रैक्शन फॉर्म की वैल्यूज़ के लिए हम कैसे सोल्यूशन निकालते हैं कि हम उनका लेते हैं एलसीएम, डिफरेंट वैल्यूज़ तो दोनों ही एलसीएम हो गए हमारे पास, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम क्या हमारा निकला, एलसीएम बना एक्स प्लस टू और एक्स प्लस थ्री, ठीक है, ये उसके जैसा ही है। अब हम क्या करेंगे, एक्स प्लस वन के नीचे क्या है, एक्स प्लस टू, क्या नहीं है, एक्स प्लस थ्री नहीं है, तो x plus one multiply by x plus three, ठीक है। आगे बढ़े, एक्स प्लस टू और ये भी इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि इसके नीचे क्या है, एक्स प्लस थ्री, तो ये हो गया x plus two multiply by x plus two ठीक है? ये दोनों मल्टीप्लाई हो गए, अब आगे चलते हैं। Is equals to twenty five by twelve ठीक है? अब हम इसे सॉल्व करते हैं। तो ये क्या हो गया? आपस में मल्टीप्लाई हुआ कि x plus one पहले मल्टीप्लाई किसके साथ हुआ? X plus one multiply हुआ हमारे x plus three के साथ तो x को x के साथ करेंगे पहले, ठीक है? और उसके बाद क्या होगा? X को थ्री के साथ, इसी तरह आगे बढ़ते हुए वन को x के साथ और वन को थ्री के साथ, ठीक है? तो हम इसे मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। ये हो गया हमारे पास x square plus three x plus x plus three. Solved. Second चलते हैं। इस एक्स को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो x square plus two x हो गया पहला, फिर दूसरे को देखते हैं। दूसरे को एक्स के साथ किया प्लस टू एक्स और टू टू ज़ा फोर प्लस फोर। सॉल्व नीचे एलसीएम क्या बना हमारा? X plus two into x plus three is equals to twenty five by twelve. ठीक है, ये हमारे पास आ गया। अब हम इसे सॉल्व करते हैं। हमने देखना है कि कुछ कैंसिल तो नहीं हो रहा है हमारा कहीं से। देखें, एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर क्या हो गया हमारे पास? टू एक्स स्क्वायर हो गया। अब एक्स की वैल्यू देखें, three x x two x two x, four x, four five six seven and one eight. तो क्या हो गया? प्लस एट एक्स हो गया। क्या बचा हमारे पास? थ्री और four, three plus four is seven, plus seven हो गया हमारे पास, ठीक है। अब नीचे वाले को भी सॉल्व कर लें, हमारे लिए इजी हो जाएगा। एक्स को एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो x square plus three x, ठीक है, plus two x plus two three ज़ा सिक्स, सॉल्व हो गया। अब क्या किया, इधर आ गया हमारे पास ट्वेंटी फाइव बाय ट्वेल्व, ठीक है। अब आगे चलते हैं हम, आगे क्या देखते हैं हम कि हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास two x square plus eight x plus seven, ये तो ऑलरेडी सॉल्व था। नीचे को देखते हैं, x square plus three two क्या हो गया, फाइव एक्स प्लस सिक्स, ठीक है। और इधर क्या है हमारे राइट हैंड साइड पे ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेल्व, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कैसी होती है, यूं और यूं, ठीक है, यानी ये इसके साथ और ये इसके साथ। तो अब हम करते हैं ट्वेल्व को इस वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई किया, टू एक्स स्क्वायर डिवाइड हो रहा है इसलिए यहाँ मल्टीप्लाई हुआ, plus eight x plus seven, ठीक है। इधर गए, ट्वेंटी फाइव था हमारे पास, ये भी यहाँ गया, मल्टीप्लाई हो गया x square plus five x plus six, ठीक हो गया। हमारे पास सब क्लियर हो गया, नीचे का से ऊपर की वैल्यूज रिमेनिंग हो गई, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, आगे क्या करते हैं, हम इस ट्वेल्व को टू के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया कि ट्वेल्व टू ज़ा क्या हो गया हमारे पास, ट्वेंटी फोर एक्स हो गया, प्लस ट्वेल्व एट ज़ा क्या हो गया, नाइन्टी सिक्स एक्स हो गया, प्लस ट्वेल्व सेवन ज़ा क्या आ गया हमारे पास, एटी फोर, ट्वेल्व सेवन ज़ा एटी फोर, तो ये हो गया एटी फोर। आगे बढ़े, इधर देखें twenty five x square plus twenty five five ज़ा क्या होता है, वन ट्वेंटी फाइव, तो ये हो गया one twenty five x plus twenty five six ज़ा क्या होता है, ट्वेंटी फाइव सिक्स ज़ा होता है वन फिफ्टी, ठीक है। सब सॉल्व हो गया। अब हम क्या करते हैं, इन्हें अरेंज करते हैं। एक्स स्क्वायर की वैल्यू पॉजिटिव रहनी चाहिए और ये बड़ी है, ठीक है, इसलिए हम इसको यहाँ नहीं लाएंगे क्योंकि बड़ी वैल्यू का साइन ही पॉजिटिव होता है, ठीक है, रहना चाहिए पॉजिटिव। तो ये क्या हो गया, इस वैल्यूज़ को हम सारा यहीं रहेंगे क्योंकि यहाँ पर सारी बड़ी वैल्यूज़ हैं और ये सारी छोटी वैल्यूज़ हैं, तो हम इनको यहीं रहने देंगे, इसको मूव कर जाएंगे राइट हैंड साइड पे, ठीक है। तो ये क्या हो गया, देखें, ये हो गया हमारे पास twenty five x square plus one twenty five x plus one fifty. अब इधर आ जाए, minus twenty four x square minus ninety six x minus eighty four is equals to zero, ठीक है। ये सारी हमारी एक तरफ वैल्यूज आ गई और ये हो गया हमारे पास ज़ीरो। अब आता है सोल्यूशन टाइम। तो ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर और ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर क्या हुआ, माइनस हुआ, तो क्या रह गया हमारे पास, एक्स स्क्वायर रह गया। अब देखते हैं एक्स की वैल्यू वन ट्वेंटी फाइव और नाइन्टी सिक्स, इनको सॉल्व किया तो क्या बना हमारे पास, इन्हें सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, हमारे पास आंसर आएगा ट्वेंटी नाइन एक्स, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास ट्वेंटी नाइन एक्स आ गया। अब रिमेनिंग क्या रहा, वन फिफ्टी और एटी फोर रह गया, पॉजिटिव और नेगेटिव साइन के साथ। बड़ी वैल्यू के साथ कौन सा साइन है, पॉजिटिव का साइन है ना, इसलिए हम पॉजिटिव का साइन लगाएंगे। But be remember plus into minus is minus, ठीक है, ये माइनस होगा। तो 150 को जब 84 के साथ माइनस किया तो क्या आ गया, 66 is equals to zero, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारे पास, तीनों वैल्यूज हैं, एक्स स्क्वायर भी है, एक्स भी है और साथ कांस्टेंट भी है। तो ये तीनों वैल्यूज किसके अंदर मौजूद होती हैं, ये तीनों वैल्यूज मौजूद होती हैं स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक फॉर्म में। So It is standard form, standard form. ये हमारे पास आंसर हो गया, ठीक है। और ये हमारी exercise 1.1 के क्वेश्चन नंबर 1 का जो 6 पार्ट थे वो हमारे सारे सॉल्व हो गए, ठीक है। अगर इस फर्स्ट क्वेश्चन के किसी भी पार्ट में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दूंगी और आपके लिए बहुत इजी कर दूंगी मैथ्स, ठीक है। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।